आज तक ऐसी कोई विज्ञानिक रिपोर्ट नहीं आई है जो ये साबित करे कि COVID-19 का संक्रमन खाने की चीजों से या फिर उसकी पैकेजिंग से होता है लेकिन फिर भी हर खर्त्रेश से बचने के लिए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए जब भी आप बाजार से या दुकान से घर आएं तो अपने हाथों को बहुत अच्छी से 20 सेकेंड तक साबुन और पानी से धोलें फल सबजियों के साथ साथ दूद, दही और अन्य चीजों के पैकेट को भी अच्छे से पानी से धोलें अगर आप बाहरी पैकेजिंग निकाल सकते हैं तो उसको निकाल के धकन वाले कूड़े दान में डाल दें अगर आप पैकेट को धो नहीं सकते तो उसे किसी भी डिसिनफेक्टन से साफ कर लें खाने के डिबबे या तिन को अच्छे से जांच लें और अगर वो फूलावा है या उसमें से बद्बू आ रही है या कोई रंग बदलाव है या अगर आपको लगता है कि ये खाना ठीक नहीं है तो उसे बिल्कुल ना खाएं पका हुआ खाना जो आप बहर से मंगवाते हैं उसे बहुत अच्छे से गरम करके ही खाएं और खाने को भी अच्छे से पका के खाएं विशेशकर मासाहरी खाना जैसे कि अंडा, मास, मचली आशा करते हैं कि ये जानकारी आपके लिए लाबधायक थी, सुरक्षत खाएं और स्वस्त रहें